हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे एकदम। Very good evening to all of you. चलिए आज का सेशन शुभारंभ करते हैं एकदम एक मोटिवेशनल कोट के साथ, जिसमें ये बताया गया ना कि today is another chance to get better. अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं किया है ना, तो आज सबसे बेस्ट डे है अपने आप को बेहतर करने का। So you have to keep on. चलिए सेशन का शुभारंभ करते हैं। आ, सबसे पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पे, क्या आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे आ, क्या आंसर होना चाहिए? You can write in comment box. जैसे यहाँ पे आर एस टी है ना, उसको आई जी एच लिखा गया है, ठीक है। तो सिंपल सा बात है ना आ, कि आई का उल्टा क्या होता है, आर का उल्टा होता है आई होता है, एस का क्या होता है, एस का उल्टा एच होता है, और टी का होता है जी, ठीक है, उल्टा कर दिया गया। तो सेम लॉजिक यहाँ पे आपको ढूंढना है चारों ऑप्शन में। तो यहाँ पे जी का के तो होगा नहीं, सी का एक्स, हाँ सी का एक्स तो हो सकता है, हाँ तो सेकेंड वाला आपका हो जाएगा। जैसे सी का क्या होता है, एक्स होता है, जी का क्या होता है, टी होता है, और डी का क्या होता है, डब्लू होता है, ठीक है। मतलब ये पूरा अपोजिट में आपको ये पूरा ए से जेड तक आपको याद करना, जेड तक क्या एम तक ही तो होता है, टोटल छब्बीस में ना, ठीक है। एम तक जैसे ए का जेड होता है, बी का वाई होता है, सी का एक्स होता है, डी का डब्लू होता है, ई का वी होता है, एफ का यू होता है, और एफ के बाद जी का क्या होता है, जी का टी होता है, जी के बाद एच का एस होता है, एच के बाद आई का आर होता है, और जे का क्यू होता है, के का पी होता है, के के बाद एल का ओ होता है, एम का एन होता है। बस यही चीज़ आपको याद रखना है। इस तरह का क्वेश्चन धाए धाए बनेगा। चलिए हाँ, यहाँ पे लॉजिक पकड़ना है, क्या हो सकता है एकदम, है ना, क्या होगा फटाफट बताओ एकदम। देखो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जैसे पाँच और छः है ना, छप्पन है, तो दोनों को जोड़ दो, कितना हो जाएगा ग्यारह, फिर उसके बाद इसका स्क्वायर कर दो, कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। वैसे ही आठ और तीन है, है ना, तो आठ तीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर क्या करेंगे एक सौ इक्कीस, सही आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। बस रीजन कहता है क्या, लॉजिक पकड़ लो एकदम। हाँ यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, केशव है, ठीक है, केशव ने निधि को अपने दोस्त से मिलवाया। इस तरह क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, ठीक है ना, और जो बचा नहीं वाला गड़बड़ सड़बड़ कर देता है। देखो केशव ने निधि को अपने दोस्त से मिलवाया, जिसमें ये बताया, मतलब मैं दोस्त हो नहीं बोलते हैं, चलो अपने जी एफ हुए कुछ भी। देखो यहाँ पे क्या रिलेशन हो सकता है, देखो नहीं मिलवाते हैं किसी से एकदम। देखो तो यहाँ पे क्या है कि वह आ, किसके बारे में बात किया जा रहा है, वह जो है ना मतलब निधि के बारे में, वह मेरे पिता, मान लेते हैं यहाँ पे अगर केशव है, ठीक है, केशव कह रहा है कि मेरे पिता की, ठीक है, की पत्नी, की पत्नी का इकलौता बेटा, इकलौता बेटा ये खुद हो जाएगा, कि बेटी है, कौन, ये निधि जो है ना, ठीक है, निधि जो है, ठीक है, मतलब इसके पापा के पत्नी की इकलौते बेटा का बेटी है। क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, केशव निधि से किस प्रकार संबंधित है, केशव कौन है, केशव ये पापा हो गया, सिंपल सा बात है, नहीं मिलवाते हैं किसी से एकदम, है ना। हाँ यहाँ पे लॉजिक आपको ढूंढना है क्या हो सकता है, जरा सोच के देखो, आठ गुने नौ, देखो यहाँ पे Reasoning ये कहता है ना, ये अगर मल्टीप्लाई का साइन दिया वो इसका मतलब ये नहीं कि आपको मल्टीप्लाई करना है वहाँ पे, बस वो वैसे ही कन्फ्यूजन क्रिएट करने के लिए दे देता है। जैसे वो अगर आपको ना डाटा याद रहता है ना, स्क्वायर अगर नंबर याद रहता है ना तो धाए धाए बनेगा। जैसे आठ में नौ जोड़ेंगे क्या हो जाएगा सत्रह, सत्रह का स्क्वायर कर दो दो सौ नवासी हो गया। बारह छः अठारह, अठारह का स्क्वायर करेंगे तो क्या आता है तीन सौ चौबीस। वैसे ही नौ सात सोलह, सोलह का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा दो सौ छप्पन। ऑप्शन में है, हाँ है, है तो यही हो गया है आंसर एकदम, है ना। यहाँ पे एक लॉजिक ढूंढना है जो यहाँ पे है ना, सेम लॉजिक यहाँ पे भी होना चाहिए। ये क्या किया गया हो सकता है, देखो यहाँ पे इसका ये चार गुना है, तेरह का चार गुना, तो अब देखो चार गुना और आगे क्या है पाँच और दो है ना, तो दोनों को आपस में जोड़ दो कितना हो जाएगा सात, सात का स्क्वायर करो कितना हो जाएगा उनचास, वही यहाँ पे किया गया है। सेम चीज़ यहाँ पे देखो बारह का चार गुना, ठीक है, बारह चौका हो गया अड़तालीस, आठ में चार जोड़ेंगे क्या हो जाएगा बारह, बारह का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा एक सौ चौवालीस। तो सही ऑप्शन इसका थ्री ही सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। हाँ, एक दिन सुबह सुबह क्या होता है कि चंदन और सुरुचि एक दूसरे के आमने सामने होते हैं, क्या बात है एकदम, है ना, आमने सामने। सुबह देखो, सुबह में तो सूर्य भगवान कहाँ होंगे, यहाँ पे होंगे, ठीक है, इधर लाइट अपना दे रहे होंगे एकदम, क्योंकि ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है और नीचे वाला साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ठीक है, पूरब के डायरेक्शन में ये है जहाँ पे आमने सामने होता है, ठीक है, जहाँ पे चंदन के बाईं ओर सुरुचि की छाया पड़ती है, ठीक है, चंदन के बाईं ओर। देखो अगर इस सिंपल सा लॉजिक है, अगर सूरज पूरब की तरफ है तो छाया इधर जाएगा ना, मान लो यहाँ पे जो है उसका छाया इधर जाएगा, तो हम यहाँ पे बैठाते हैं चंदन को और यहाँ पे करते हैं सुरुचि को आमने सामने, ठीक है, तभी तो ना ये एक दूसरे एक दूसरे के ऊपर है फोकस हो रहा है, ठीक है। तो अब जो होगा, जैसे इसका छाया इधर जाएगा, इसका छाया इधर जाएगा, तो यहाँ चंदन के बाईं ओर सुरुचि की छाया पड़ती है, चंदन के बाईं ओर नहीं, ये वाला ऐसे तो नहीं हो सकता है, अब कैसे होगा, तो सुरुचि का मुख जो है ना, चाहे ये भी तो हो सकता है ना, चंदन के बाईं ओर सुरुचि की छाया पड़ती है। अच्छा देखो यहाँ पे अगर इसके अकॉर्डिंग अगर हम करते हैं, ठीक है, मान लो इसका अगर छाया है आ, एक दूसरे के आमने सामने है, हाँ यहाँ पे तो यही होना ही चाहिए। क्या होना चाहिए पता है, देखो दोनों एक दूसरे के आमने सामने तो तभी तो हो सकता है ना, आमने सामने मतलब ये होता है दोनों एक दूसरे के, के मतलब। अच्छा ठीक है, दोनों तरह से हम चेक करके देख लेते हैं। मान लेते हैं चंदन अगर इधर देख रहा है, उत्तर की तरफ देख रहा है, तभी तो इसका ये बायां तरफ हो जाएगा, है ना। अगर हम चंदन को अगर दक्षिण की तरफ दिखाते हैं तो इसका जो छाया कभी भी होगा किधर पड़ेगा, दायां की तरफ हो जाएगा, ठीक है ना। तो वही पूछा जा रहा है सुरुचि का मुख किस ओर है, तो किस ओर हो जाएगा, दक्षिण तरफ हो जाएगा। अगर आपके मन में आता है कि नहीं हम चंदन को अगर, आ, उत्तर की तरफ अगर यहाँ पे रखते हैं, चंदन को यहाँ पे रखते हैं सुरुचि को, अब अगर यहाँ पे सूर्य भगवान है तो इधर इसका छाया इधर पड़ेगा, अगर ये इधर देख रहा है दक्षिण की तरफ देखते देख रहा है तो इसका दायां चंदन के दाईं ओर हो जाएगा ना, ठीक है। और ये इधर देख रही तो इसका ये बाईं ओर है तो उल्टा ही हो जाएगा ना, तो इसीलिए ध्यान में आपको रखना है। इस तरह क्वेश्चन अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए दे देता है। यहाँ पे क्या किया गया है, जैसे देखो बारह है ना, तो दो और एक को जोड़ो कितना हो जाएगा, तीन, चार और एक को जोड़ो कितना हो जाएगा, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ये नहीं, लॉजिक नहीं लगाया, दो और एक को गुना कर दो कितना हो जाएगा दो, चार और एक करोगे तो चार, फिर इस दोनों को आपस में गुना कर दो, चार दोनों हो जाएगा आठ, ठीक है ना। क्या ये भी कर सकते हो, जितना भी डिजिट है ना सबको आपस में गुना कर दो, पाँच दूना दस दूना बीस, सीधा बीस हो जाएगा। जैसे यहाँ पे तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह तिया क्या हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा। सिंपल सा लॉजिक, लॉजिक कुछ भी लगाया जा सकता है। तो ये रहा छोटा सा सेशन, कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिख के जरूर बताएं। जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। And keep watching Success IQ, bye bye, take care.